Now we will see the effect of changing uh, the tuning parameters. So so, अगर हम इन Kp, Ki और Kd tuning parameters को इंडिपेंडेंटली इंक्रीज करते हैं तो तब इसका क्या इफेक्ट आता है upon systems response performance measures like rise time, overshoot, settling time, steady state error and stability. So इन सब चीज़ों के ऊपर क्या इफेक्ट आएगा। फॉर एग्जांपल सबसे पहले अगर हम Kp की बात करें तो Kp को इंक्रीज करने से राइज टाइम जो है वो डिक्रीज कर रहा है और ओवरशूट जो है वो इंक्रीज कर रहा है। सो फॉर एग्जांपल हम यहाँ देख सकते हैं कि हमने Kp को वन से लेकर के Kp को फाइव तक जो सा वो इंक्रीज किया है। सो, जब Kp is equal to one था तो तब जो है वो ninety percent of the response value पहुंचने के लिए काफ़ी ज़्यादा टाइम जो है वो ले रहा था, राइज टाइम ज़्यादा था। लेकिन जैसे ही Kp increase हुआ है तो अब जो रिस्पॉन्स इसका राइज टाइम है वो भी काफ़ी रिड्यूस हो गया है। और इसी तरह से ओवरशूट की बात करें तो पहले ओवरशूट जो है वो कम था, आ, लेकिन जैसे ही Kp increase हुआ है तो अब इसके अंदर ओवरशूट जो है वो काफ़ी ज़्यादा हो चुका हुआ है। सो सेटलिंग जहाँ पे राइज टाइम डिक्रीज कर रहा है तो वहीं पे जो सा ओवरशूट जो है वो इंक्रीज कर रहा है। सो, इस तरह से अगर हम सिस्टम के सेटलिंग टाइम की बात करें और स्टेडी स्टेट एरर की, तो सेटलिंग टाइम जो है उसमें स्मॉल चेंज आई है, जबकि स्टेडी स्टेट एरर जो है वो डिक्रीज हुआ है। सो, यहाँ हम देख सकते हैं कि पहले ये रिस्पॉन्स जो है वो जल्दी सेटल डाउन कर रहा था, इसमें ऑसिलेशंस कम थी। तो अब जब हमने Kp को इंक्रीज किया है तो तब इसमें ऑसिलेशन ज़्यादा हुई है, तो सेटलिंग टाइम इंक्रीज हुआ है, लेकिन उसमें कोई बहुत ज़्यादा जो सा वो इफेक्ट नहीं आया। There is a increase in settling time but that is a small increase. और इसी तरह से अगर हम स्टेडी स्टेट एरर की बात करें तो पहले जो सा वो बड़ा सिग्निफिकेंट स्टेडी स्टेट एरर था और अब स्टेडी स्टेट एरर काफ़ी ज़्यादा डिक्रीज कर चुका है, काफ़ी रिड्यूस हो चुका हुआ है। सो राइज इन Kp के अगेंस्ट अगर हम बात करें सिस्टम की स्टेबिलिटी पे तो ओवरऑल सिस्टम की जो स्टेबिलिटी है वो डिग्रेड हो रही है। सो स्टेबिलिटी डिग्रेडेशन का हम अंदाज़ा यहाँ से लगा सकते हैं कि पहले जब Kp की वैल्यू कम थी तो तब जो है वो सिस्टम के अंदर ऑसिलेशन ज़्यादा नहीं थी, ऑसिलेशन ज़्यादा नहीं थी तो मींस कि इसकी डैम्पिंग रेशो जो है वो बहुत कम थी। और जैसे ही हमने Kp increase किया तो इसमें ऑसिलेशन ज़्यादा हो गया। सो ऑसिलेशन ज़्यादा होने का मतलब है कि अब जो सिस्टम है वो ज़्यादा अंडर डैम्प्ड है, मींस के इमेजिनरी एक्सिस की तरफ रूट्स जो सा वो ज़्यादा मूव किए हैं। सो ये अनस्टेबिलिटी की तरफ जो है वो सिस्टम ज़्यादा मूव किया है by increasing the Kp। So stability जो है वो as compare to previous one stability जो है वो डिग्रेड हुई है या डिक्रीज की गई है।
इसी तरह से अगर हम के आई को इंक्रीज करने का इफेक्ट देखें तो के आई को इंक्रीज करने से राइज टाइम जो है वो डिक्रीज कर रहा है और ओवरशूट जो है वो भी वो इंक्रीज कर रहा है। सो, इस फैक्टर्स को अब हम देखते हैं। सो, यहाँ पे आप देख सकते हैं कि के आई के जब लेसर था, ज़ीरो था, तो तब जो है वो सिस्टम का आ, जो राइज टाइम है वो बेसिकली ज़्यादा वैल्यू दे रहा था। जबकि हमने के आई को इंक्रीज किया है तो इसका राइज टाइम फर्दर जो है वो डिक्रीज हुआ है। सो स्मॉलर राइज टाइम हो गया है, अब जल्दी जो सा रिस्पॉन्स राइज कर रहा है और साथ ही साथ ओवरशूट जो है वो इंक्रीज कर गया है। सो, आप देख सकते हैं कि पहले जो सा वो ओवरशूट काफ़ी कम था, अब ओवरशूट की वैल्यू जो सा वो काफ़ी ज़्यादा है। सो, जैसे जैसे हम के आई को इंक्रीज करेंगे आ, हमारे पास जो है वो राइज टाइम डिक्रीज हो रहा है, लेकिन ओवरशूट भी जो है वो इंक्रीज करता जा रहा है। इसी तरह से अगर हम सेटलिंग टाइम की और स्टेडी स्टेट एरर की बात करें तो सेटलिंग टाइम इंक्रीज होगा के आई को इंक्रीज करने से और स्टेडी स्टेट एरर एलिमिनेट हो जाएगा या वो जीरो हो जाएगा। सो, पहले रिस्पॉन्स जो है वो बेसिकली इस पॉइंट पर आकर सेटल हो रहा था। सो, ये हमारे पास एक सेटलिंग टाइम आ रहा था, लेकिन अब जैसे ही हमने के आई को इंक्रीज किया है तो अभी ऑसिलेशंस चलती जा रही हैं। सो मींस कि अब सेटलिंग टाइम की वैल्यू काफी ज्यादा इंक्रीज कर गई है। सो ओवरऑल सेटलिंग टाइम जो है वो इंक्रीज कर गया है के आई को इंक्रीज करने से। लेकिन जहां पे हमने बात की कि स्टेडी स्टेट एरर पहले था तो अब वो स्टेडी स्टेट एरर जो है वो एलिमिनेट हो चुका हुआ है, क्योंकि सेट पॉइंट वैल्यू जो है वो रिस्पॉन्स के बिल्कुल सेंटर में आ गई है। सो एक जब भी ये रिस्पॉन्स सेटल डाउन होगा तो जो स्टेडी स्टेट एरर है वो बिल्कुल एलिमिनेट हो चुका होगा के आई इंक्रीज करने से। सो, अब अगर हम के आई को इंक्रीज करने पर स्टेबिलिटी की बात करें तो इस केस में भी स्टेबिलिटी जो सा वो फर्दर डिग्रेड होगी। सो, यहाँ पे हम देख सकते हैं कि जब के आई जीरो था तो तब जो सा इसमें ऑसिलेशंस कम थी। सो, जैसे ही हमने के आई को इंक्रीज करना शुरू किया है सो उसके साथ साथ ये ऑसिलेशंस का मैग्नीट्यूड जो है वो बढ़ गया है, ओवरशूट बढ़ गया है। सो ऑसिलेशंस इंक्रीज होने का मतलब है कि अब इसके जो पोल्स हैं वो इमेजिनरी एक्सिस के ज़्यादा करीब जाते जा रहे हैं, इसकी डैम्पिंग रेशो जो है वो ज़ीरो के करीब होती जा रही है। सो जैसे जैसे डैम्पिंग रेशो कम हो रही है वो तो सिस्टम अनस्टेबिलिटी की तरफ ज़्यादा जा रहा है, और जैसे जैसे जो सा वो डैम्पिंग रेशो वन के करीब होती जाएगी, बढ़ती जाएगी, तो सिस्टम जो है वो क्रिटिकली डैम्प्ड की तरफ आता जाएगा। So critically damped system is a more stable system while under damped system near इमेजिनरी एक्सिस या ज़ीरो के करीब तरीन अगर उसकी डैम्पिंग रेशो आ रही हो तो तब सिस्टम जो सा वो ज़्यादा अनस्टेबिलिटी की तरफ जा रहा है। सो स्टेबिलिटी जो है वो डिग्रेड हो रही है by increasing K I due to increase in these oscillations, और इसकी वजह से डैम्पिंग रेशो जो है वो भी डिक्रीज हुई है। So decrease in damping ratio की वजह से हम कह सकते हैं कि स्टेबिलिटी जो है वो डिक्रीज हो रही है, सिस्टम जो है वो अनस्टेबिलिटी की तरफ जा रहा है। सो, अब अगर हम के डी पैरामीटर गेन को अगर इंक्रीज करने का इफेक्ट देखें रिस्पांस Performance Measures पे, तो राइज टाइम जो होगा उसमें कोई बहुत ज़्यादा चेंज जो है वो नहीं आ रही, जबकि ओवरशूट जो है वो उसमें काफ़ी डिक्रीज जो सा वो देखने को मिलता है। सो, यहाँ पे आप देख सकते हैं कि जब के डी जो सा वो ज़ीरो था तो तब जो है वो सिस्टम के अंदर ओवरशूट था और सेटलिंग टाइम बहुत ज़्यादा था इसका। सो, जैसे ही हमने के डी को जो सा वो इंक्रीज़ किया है तो अब रिस्पॉन्स जो है वो बेसिकली इसमें जो ओवरशूट्स आ रहे थे, जो पीक्स आ रही थी वो ख़त्म हो गई हैं, तो जो ओवरशूट है वो बहुत ज़्यादा रिड्यूस कर गया है, बहुत ज़्यादा डिक्रीज हुआ है। जबकि अगर हम ओवरऑल जो सा वो राइज टाइम की बात करें तो राइज टाइम के अंदर को बहुत ज़्यादा जो सा वो इफेक्ट नहीं आया। सो राइज टाइम ऑलमोस्ट जो सा वो उतना ही है। सो राइज टाइम के अंदर माइनर सी चेंज आएगी, जबकि ओवरशूट के अंदर सिग्निफिकेंट चेंज है कि ओवरशूट ऑलमोस्ट जो सा वो यहाँ पे ख़त्म हो गया है, या बिल्कुल ख़त्म ना भी हो तो काफ़ी हद तक डिक्रीज कर जाएगा, रिड्यूस हो जाएगा। इसी तरह से अगर हम सेटलिंग टाइम की बात करते हैं तो सेटलिंग टाइम भी डिक्रीज होगा। और स्टेडी स्टेट एरर की बात करें तो स्टेडी स्टेट एरर पे कोई ख़ास इफेक्ट नहीं आ रहा इन थ्योरी। सो प्रैक्टिकली जो सा वो मे भी थोड़ा सा डिफरेंस आए, लेकिन इन थ्योरी कोई भी इफेक्ट स्टेडी स्टेट एरर पे नहीं आता। सो, जब के डी जो सा वो ज़ीरो था और ऑसिलेशंस ज़्यादा थी, तो ऑसिलेशन ज़्यादा होने के केस में रिस्पॉन्स जो है वो सेटल भी काफ़ी देर के बाद जाके हो रहा था। सो सेटलिंग टाइम जो है वो बहुत ज़्यादा था। अब जैसे ही जो सा वो के डी को हमने इंक्रीज करके थ्री पे लेके गए हैं तो अब देखें तो सेटल सेटलिंग टाइम जो सा वो बहुत ज़्यादा डिक्रीज कर गया, बहुत ज़्यादा रिड्यूस हो गया। सो अब रिस्पॉन्स तकरीबन यहाँ पे आके जो सा वो इतने से सेटलिंग टाइम के अंदर जो सा वो सेटल हो गया। सो सेटल टाइम सेटलिंग टाइम काफ़ी रिड्यूस हो जाता है बाय इंक्रीजिंग द के डी। और इसी तरह से अगर हम स्टेडी स्टेट एरर की बात करें तो स्टेडी स्टेट एरर पर कोई ख़ास फ़र्क नहीं आया। सो, अगर के डी ज़ीरो था तो तब भी स्टेडी स्टेट एरर यहाँ पे था जो कि के आई से ख़त्म हो चुका हुआ था, और के डी को भी इंक्रीज करने से अब भी रिस्पॉन्स जो था वो steady state error almost zero है। तो in theory there is no change in in steady state error. और अगर हम KD का इफेक्ट देखें स्टेबिलिटी के ऊपर तो स्टेबिलिटी बेसिकली इंप्रूव होती है KD को इंक्रीज करने से अगर KD की वैल्यू स्मॉल हो। सो KD को अगर हम बड़ा थोड़ा सा बढ़ाते हैं तो देन जो सा वो स्टेबिलिटी इंप्रूव होती है। सो, यहाँ पे हम देख सकते हैं कि जब KD ज़ीरो था तो तब सिस्टम जो सा वो अंडर डैम्प्ड बिहेवियर शो कर रहा था, मींस के डैम्पिंग रेशो जो है वो लेस देन वन थी और नियर टू ज़ीरो थी, मतलब कि अनडैम्पिंग की तरफ जो सा वो जा रही थी। लेकिन जैसे ही हमने KD को इंक्रीज किया है तो सिस्टम का रिस्पॉन्स अंडर डैम्प से क्रिटिकली डैम्प हो चुका हुआ है और क्रिटिकली डैम्प्ड के केस में जो है वो डैम्पिंग रेशो वन हो चुकी हुई है और सिस्टम जो सा वो ज़्यादा स्टेबिलिटी की करीब है, इसके अंदर ऑसिलेशंस कम जो है वो आई हैं। सो KD अगर एक खास हद तक स्मॉल रहे, स्मॉल चेंज इन KD हो, तो तब जो सा वो सिस्टम की स्टेबिलिटी इंप्रूव होती है। लेकिन अगर हम KD को ज़्यादा एक्सेसिवली बढ़ाना शुरू कर देंगे, सिस्टम KD को और मजीद जो सा वो इंक्रीज करें तो ये क्रिटिकली डैम्प्ड रिस्पॉन्स से दोबारा अंडर डैम्प्ड रिस्पॉन्स की तरफ चला जाएगा और इसमें दोबारा ओवरशूट आना शुरू हो जाएगा, सो जो कि बढ़ता हुआ सिस्टम को अनस्टेबिलिटी की तरफ लेके जाएगा। सो KD अगर हम स्मॉल रखते हैं तो तब ही जो सा वो सिस्टम जो है उसकी स्टेबिलिटी इंप्रूव होती है। So this uh, table basically represents the effect of uh, changing or increasing PID parameters uh, upon response performance measures. So हमने बड़ी डिटेल में देखा है कि ये रिस्पॉन्स Performance Measures कैसे जो सा वो चेंज हो रहे हैं, क्या क्या परफॉर्मेंस बिहेवियर शो कर रहे हैं by changing by increasing these PID terms और PID गेन्स।